नमस्कार दोस्तो मेरे अधार कार्ट में जो अभी address है मैं उससे difference address अपने pen card में update कराना चाहता हूँ या पर आपके मन में एक और question ऐसा होता है कि मैंने अपने pen card को अभी अपडेट कराया है तो मैं उसको कोई दूसरे address पर कैसे मगा सकता हूँ तो आज मैं आपको detail से इसी के बारे में completely बताने बाला हूँ इसरी वीडियो को पूरा देखना और वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरू कर देना और चैनल पर नए आयो तो subscribe करके bell icon को प्रेस कर देना चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं तो देखें दोस्तो जब भी आप अपने pen card में किसी प्रकार का कोई भी correction कराते हो या पर इस pen card में किसी प्रकार का कोई भी update कराते हो तो आप यहाँ पर तीन तरीके से करा सकते हो पहला तो यह कि अधार card through EQC through जिस पर आपको ना तो किसी को अपने documents send करने की जरूत होती है और ना ही वहाँ पर upload करने की जरूत होती है और जो दूसरा option होता है यहाँ पर आपको physically अपने documents वहाँ पर upload करना पड़ता है और जो तीसरा option है आपको physically वहाँ पर जो NSDL होता है उसको by post से अपने document से send करना पड़ता है जो भी आप इस पर correction कराना चाहते हो तो अगर आप पहला वाला option चूज करोगे अधार eqbis के थोरो तो आप यहाँ पर अपना जो address है change नहीं करा पाएगो जो अधार card में आपका address है और आप उससे कुछ difference अपने pen card में correction कराके changes कराना चाहते हो तो आप इसके थोरो नहीं कर पाऊगे क्योंकि यह अधार card eqbis के थोरो है आपके अधार card में जो भी address रहेगा पहले से ही वही आपके pen card में आ जाएगा इसके लिए best options रहेगा दूसरा वाला option जहां पर आप अपनी मर्जी का जो भी documents वहां पर चूज कर लेजी बहुत से option आपको मिल जाएगे तो उसके तो आप जो अलग difference address रहेगा इस pen card में करा सकते हो फाइनली दोस्तों मेरा कहने को अतलब यह है कि अगर अधार से difference address अगर आप अपने pen card में update कराना चाहते हो तो आपके नाम का वहां पर address प्रूफ देना पड़ेगा अपलोड करना पड़ेगा ऐसा नहीं है कि आपकी जितने भी documents में पहले से पुराने address पर बन चुके हैं और आप एक new home में shift हो चुके हैं और पहले से किसी और के नाम पर वहां पर electricity bill आ रहा है तो अगर आपकी मन में ऐसा question है कि मैं उस electricity bill कि थो अपना address यहां पर update करा लूँ तो आप यहां पर नहीं करा सकते आप कोई अपने name का नया वाला electricity bill वहां पर upload करना पड़ेगा जिस पर आपका वहां पर नाम होना चाहिए तब ही आपका जो new address है इस pen card में update हो जा आप अपने pen card में new address update करा सकते हो या पर आपने correction कराया है तो new address पर आप इसको by post से मंगा सकते हो मैंने आपको completely process बता दिया एक बार और में repeat कर देता हो कि आपको वहां पर जो भी आप address proof के लिए documents upload करते हो तो आपके ही name के होने चाहिए ऐसा नहीं है कि किसी और कि आपको अपलोड करते हो इससे फेल हो जाएगा और successful नहीं हो गया तो आपको आपने ही नाम को वहां पर कोई भी address proof देना पड़ेगा और अगर आपके मन में अभी भी किसी प्रकार का address related कोई question है तो comment section मुझे जरूर लिखके पूछे आना चली मिलते ही next video तब तक के लिए बहुत बहुत धन्नवाद